हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में मैं आपको SSC CGL 2022 mains का 25 दिन का स्ट्रेटजी बताने वाला हूं कि अभी से आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए जिससे कि आप अच्छा से अच्छा स्कोर कर सको और मॉक में अपना मार्क्स काफ़ी इंप्रूव कर सको। उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने यह स्ट्रेटजी लाया है कि अभी से आप क्या स्ट्रेटजी बना सकते हो, ठीक है, ताकि आप भी इस बार सिलेक्शन लो और आप भी, जैसा कि यहाँ पे सब लोग हम लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं, मैं ट्रेनिंग कर रहा हूँ एस ओ सी एस एस का, मेरे सारे बैचमेंट है, आपका भी सिलेक्शन हो और आप भी ट्रेनिंग करो और आप भी गवर्नमेंट जॉब करो, ठीक है। हो सकता है कि ये पूरा वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट ना हो, बहुत सारी चीज़ें आपको पहले से पता हो, लेकिन इस वीडियो में कुछ ऐसी एक दो चीज़ें आपको मिल जाएं जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है और उसी से आपका काम बन जाए और काफ़ी मार्क्स इंप्रूव करे। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलो विदाउट फर्दर अडू हम लोग शुरुआत करते हैं। तो पहले मैं पाँच नंबर पे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो बताऊंगा, फिर चार नंबर, फिर तीन नंबर, फिर एक नंबर, ठीक है। तो जो सबसे पहले और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अभी के टाइम पे है सीजीएल 2022 के लिए, ये एग्ज़ाम कब होने वाला है तुम लोगों को पता है कि दो मार्च से होने वाला, सिर्फ 25 दिन अभी से बाकी है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो तुम्हारे लिए मॉक टेस्ट है, ठीक है। और मॉक टेस्ट उसका बाद उसका एनालिसिस, तो आपको डेली मॉक टेस्ट लगाने हैं। अभी से ट्राई करना कि आप डेली मॉक टेस्ट लगाओ एक, क्योंकि दो घंटे का पेपर होगा, एक घंटे में तुम्हारा ये कंप्लीट करना होगा मैथ्स और रीजनिंग, और एक घंटे में तुम्हारा ये कंप्लीट करना होगा। तो डेली आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं और उसका अच्छे से एनालिसिस करना है। एनालिसिस बहुत अच्छे से करना है, क्योंकि मॉक टेस्ट लगा के आपका कोई फायदा नहीं होगा जब तक आप एनालिसिस ना करो। अभी से क्या करना है कि आपको अपना मार्क्स को अब ट्रैक करना है हर बार। टारगेट आपको कितना रखना है, आइडियल टारगेट जो है ना मॉक टेस्ट में 320 होना चाहिए 390 में। ये है कि एक आइडियल, इससे आपको 4600 ग्रेड पे का जॉब मिल जाएगा। लेकिन अगर आप किसी को किसका 300 से प्लस आ रहा है तो उनको 340 350 अपना टारगेट करना चाहिए। बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं मेरे ग्रुप में जो कि 340 तक 330 नंबर भी ला रहे हैं, ठीक है। लेकिन 320 एक आइडियल टारगेट है, इसमें आपको आराम से सिलेक्शन मिलेगा और अच्छी पोस्ट भी मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या करना है कि प्रीवियस मॉक्स रिवीजन, अभी तक आप बहुत सारे मॉक टेस्ट लगा चुके होंगे, उसका भी आप रिवीजन करो। बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना कि बस आगे बढ़ते जाते हैं, अगला मॉक टेस्ट लगाते रह जाते हैं, लेकिन पीछे वाले जो मॉक लगाए हैं उसका रिवीजन नहीं करते। बहुत बड़ी गलती होती है। पीछे वाले जो मॉक्स हैं उसको जा करके बीच बीच में देखा करो। एक दिन मॉक नहीं लगाओ लेकिन पीछे वाले चार पांच मॉक टेस्ट को रिवीजन कर लो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। और एनालिसिस करना है अच्छे से, और मॉक टेस्ट कॉपी का रिवीजन, आपको मॉक टेस्ट का कॉपी तो बनाना ही है। जब भी मॉक टेस्ट लगाओ तो एनालिसिस करते समय एक कॉपी रखो और उसमें जितने भी क्वेश्चंस नहीं बनते हैं, जितने भी डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं उस कॉपी में नोट डाउन कर लिया करो कि मॉक नंबर वन मेरा इतना मार्क्स आया है और ये वाला मैथ्स में ये क्वेश्चंस नहीं बने उसको सॉल्यूशन के साथ। और बीच बीच में जब चार पांच मॉक टेस्ट लगा लो तो फिर से अपना कॉपी मॉक का कॉपी को रिवाइज करते रहो, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये 5 नंबर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी से marks improve होगा। और ट्रैक your marks, हम लोग का कोई भी चीज़ इंप्रूवमेंट तब होता है जब हम उसको ट्रैक करते हैं। मान लो तुमने टारगेट अपना 320 बनाया, 280 नंबर आ रहे हैं, डिफरेंस कितना आ रहा है, 40 नंबर का डिफरेंस आ रहा है। अब 40 नंबर हम कैसे इसको फिल कर सकते हैं, अब इस पर काम करो। देखो, अरे अगर मैथ्स में मैं दो, दो क्वेश्चन ये सिली मिस्टेक नहीं करता तो 4 नंबर बढ़ जाते हैं। अरे अरे जीके में ये 2 क्वेश्चन हो जाता तो और, तो तुमको देखना है कि ये जो गैप तुम्हारा 40 नंबर का उसको कैसे फिल कर सकते हो। और हर मॉक टेस्ट में स्कोर को ट्रैक करो। ट्रैक मतलब कि हर बार लिखो, मॉक नंबर 1 में मेरा इतना आया, 2 नंबर में इतना आया, 3 नंबर में इतना आया, और गैप मैं कैसे कम कर सकता हूँ उस पर भी थोड़ा सा सोचना है और उस पर काम करना है। ये पहला 5 नंबर हो गया कि मॉक टेस्ट एनालिसिस। दूसरा है रिवीजन ऑफ नोट्स कॉपी। हम लोग भूल जाते हैं कि रिवीजन करना अपना नोट्स कॉपी को। नोट्स कॉपी को आप जितना बार रिवीजन करोगे उतना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। आपको लग रहा हो कि मेरा नोट्स कॉपी को तो मैंने सारे क्वेश्चन कर लिए, फिर भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपके मन से निकल गया होगा, फिर से आप एक एक करके रिवीजन करना शुरू कर दो। ठीक है, इस चैप्टर्स को एक एक करके रिवीजन करो, उसके क्वेश्चंस करो, तेजी से रिवीजन करना है, देखना है कि कौन सा, अच्छा ये क्वेश्चन बन जाएगा, ये क्वेश्चन बन जाएगा, ये क्वेश्चन, अच्छा ये थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है, कैसे बनेगा, बना करके देखते हैं। या फिर ऐसे कर सकते हो कि अभी जितने भी प्राइम नंबर के क्वेश्चन हैं सबको बनाऊंगा, 2 नंबर, तीन, तीन नंबर, 5 नंबर, 7 नंबर, सारे प्राइम नंबर क्वेश्चन जो भी बनाओ। कभी ऑड वाले बनाने लगना, कभी 5 से मल्टीपल वाला बनाने लगना, कभी 4 से मल्टीपल वाला बनाने लगना, ऐसे करते रहोगे तो तुम्हारा होता जाएगा। और स्टार मार्क भी करना, जो क्वेश्चन तुमसे ना बने अपने नोट्स वाले उसको स्टार मार्क करके 2-3 बार रिवीजन कर लो, हाईलाइट करो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और ये सिर्फ मैथ में नहीं, तुम्हारा, तुम्हारा इसमें इंग्लिश में भी जाएगा यही कि इंग्लिश में भी अगर तुम पढ़ रहे हो तो इंग्लिश में भी जो चैप्टर में पढ़े हो, रूल्स पढ़े हो, उसको रिवीजन करना है, हाईलाइट करना है। जीके में भी पढ़ रहे हो तो जीके में भी जो पढ़ रहे हो हाईलाइट करना, स्टार मार्क करना है, किसको याद करना है, ये इंपॉर्टेंट है। तो अपना नोट्स कॉपी को जितना बार रिवीजन करोगे उतना तुम स्ट्रांग बनोगे। और उसके बाद टीच your invisible self. कोई कोई चैप्टर में तुमको दिक्कत होगी, तुमको समझ में नहीं आएगा, तो तुम क्या करना ना कि मैं किसी को पढ़ाऊंगा, पढ़ाने के लिए अगर कोई पर्सन नहीं है ना तो अपने आप को पढ़ाओ। मान लो तुमने कोई, कोई चैप्टर है, जैसे तुम्हारा कंपाउंड इंटरेस्ट तुम्हारा वीक है, तो टारगेट दो कि दूसरे दिन, 2 दिन के बाद मैं अपने आप को इसको पढ़ाऊंगा, पूरे अपने कॉपी को ही खुद से किसी और को पढ़ाऊंगा। तो 2 दिन में तुम पूरा पढ़ लो कंपाउंड इंटरेस्ट अच्छे से, और उसके बाद खुद से खुद को पढ़ाओ कि देखो ये ऐसे होता है, ये क्वेश्चन ऐसे बनेगा, यहाँ पे ऐसे होगा, खुद से बोल बोल करके पढ़ाओ। समझो कि तुम, तुम अपने आप को सामने बैठा लियो और पढ़ाओ, इससे ज़्यादा फायदा। इसी तरह से जीके में भी कर सकते हो, ठीक है, जीके में भी, इंग्लिश में भी कर सकते हो। ऐसे करने से तुम में जो समझ है वो ज़्यादा तेज़ी से डेवलप होगी, ज़्यादा अच्छे से होगा। और कुछ कुछ चैप्टर ऐसे होंगे जो तुम्हारे वीक होंगे, उस पर काम करो। मान लो तुम्हारा अलजेब्रा वीक है तो 3-4 दिन टाइम दो, उसको स्ट्रॉन्ग कर लो, ठीक है, अपने नोट्स कॉपी को ही।
Work on weak chapters for few days, जो भी चैप्टर वीक हो उसको तीन चार दिन काम करो, स्ट्रॉन्ग करो और आगे बढ़ो। साइड साइड करना ये काम, दो घंटे एक घंटे अलग दे करके। अब एक काम जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रिपेयर फार्मूला कॉपी या फिर इंपॉर्टेंट नोट्स होते हैं उसको प्रिपेयर करो। अब मैथ तुम पढ़ रहे हो, जब तुम अपना नोट्स रिवाइज करोगे तो क्या करना कि मान लो तुमने परसेंटेज स्टार्ट किया, तो परसेंटेज में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तुमको लगे या फिर इंपॉर्टेंट फार्मूला कि वन बाई फोर मतलब twenty percent, one by six मतलब इतना परसेंट, कन्वर्ट कैसे करते हैं, किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एक शॉर्ट फार्मूला का कॉपी तुमको बना लेना, फार्मूला का notes, chapter wise formula from your notes, छोटा छोटा जो इंपॉर्टेंट चीज़ें तुमको लगे। मेरा भी फार्मूला कॉपी बना हुआ है, मैंने उसको अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है। आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जा कर के उसको डाउनलोड कर सकते हो कि मैंने कैसे बनाया था, उसी के हिसाब से आप अपना भी अपना हैंड राइटिंग से बना सकते हो, ठीक है। जब बनाओगे ना, एक चैप्टर पढ़ा मान लो परसेंटेज, अब उसका फार्मूला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो कुछ इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चंस कौन कौन से होते हैं, एक बना लोगे तीन चार पेज में, बस उसको देख लोगे तुम्हारा काम पूरा हो जाएगा। फिर मान लो अलजेब्रा में गए तो अलजेब्रा में जितने भी फार्मूलाज होते हैं, ट्रिग्नोमेट्री में जितने भी फार्मूलाज और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, याद रखना कि सिर्फ फार्मूलाज ही नहीं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुछ ट्रिक वाले क्वेश्चन जो शॉर्टकट मेथड होता है वो सब भी उसमें लिख लेना है। मेरा एक बार पीडीएफ देख लेना फार्मूला कॉपी का, तुमको पता चल जाएगा। ये करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये करोगे तो तुम समझो कि बहुत अच्छे से रिवीजन तुम्हारा हो गया। इंपॉर्टेंट ट्रिक्स ये सब क्वेश्चन है उसको मैं डाल लेना और रिवाइज डेली। अब क्या करना है, इस फार्मूला कॉपी को डेली रिवाइज करना है, आधे घंटे टाइम देना है और पीछे वाले चीज़ें भी रिवाइज करना है और आगे भी करते जाना है। इसको रिवाइज करते जाओगे सब चीज़ दिमाग में सेट होता जाएगा। Add some important tips tricks. मान लो तुमने कभी एक आध टिप्स एंड ट्रिक्स कुछ सीखा नया, कभी अचानक से पढ़ते पढ़ते इसी बीच में, तो उस वाले जो चैप्टर में तुम्हारा फॉर्मूला है थोड़ा सा पेज छोड़ कर रखा करो, एक एक पेज छोड़ कर रखा करो कि कुछ नया चीज़ अगर मिले, नया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे, तो अपने उस फॉर्मूला कॉपी में डाल लूँ, ठीक है, समझा। तो important trip tips and tricks होगा ना, उसमें डालते जाना, इंसर्ट करते जाना। और मैंने बोला कि download my formula copy from Telegram. मेरा टेलीग्राम जो थाउजेंड अचीवर्स है, one zero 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 achievers search करोगे टेलीग्राम पे तो मिल जाएगा चैनल। सॉरी, ये नंबर टू होना चाहिए था, नंबर वन हो गया। और जो नंबर टू पे है वो है कि कैलकुलेशन पे काम करो, वोकैब्स पे काम करो और रीडिंग, रीडिंग डालते रहना अभी भी। कैलकुलेशन पे तुमको क्या काम करना है कि आधे घंटे डेली कैलकुलेशन पे काम करना है। तुम्हारा मैथ्स तब तक स्ट्रांग नहीं होगा जब तक तुम्हारा कैलकुलेशन पे कमांड नहीं होगा। तो कैलकुलेशन करो, कैलकुलेशन का भी पीडीएफ मैं डाल दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, या फिर तुम कैलकुलेशन कहीं से भी कर सकते हो, तुम्हारे पास कोई बुक है या फिर कहीं से भी डेली आधे घंटे कैलकुलेशन करो और अपने माइंड को शार्प करो। मल्टीपल कैसे, मल्टीप्लिकेशन जल्दी कैसे कर सकते हैं, डिवाइड कैसे जल्दी कर सकते हैं, एडिशन कैसे जल्दी कर सकते हैं, उस पर काम करना है। उसके बाद वोकैब्स को तुमको हमेशा हमेशा रिवीजन करते रहना और प्रैक्टिस करते रहना, जो तुम पढ़ लिया उसी वोकैब्स को। और रीडिंग मतलब कि इंग्लिश में इंप्रूवमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है, वो होता है रीडिंग का। तुमको अभी भी आधे घंटे रीडिंग डालते रहना है, पैसेज पढ़ते रहना है और नई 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 चीज़ें पढ़ते रहना है तुमको, ठीक है। रीडिंग डालते रहोगे तुम्हारा इंप्रूवमेंट होता रहेगा। डेली कैलकुलेशन मैंने बोल दिया, वोकैब रिवीजन प्रैक्टिस, जो स्क्वायर होता है, क्यूब होता है, टेबल्स होना चाहिए, ये सब तो एकदम टिप टिप पे होना चाहिए। स्क्वायर तुमको एकदम 50 तक का टिप पे होना चाहिए, क्यूब तुम्हारा 20 तक का टिप पे, टेबल तुम्हारा 20 25 तक तुम्हारा एकदम अच्छे से हो, याद हो जाना चाहिए। धीरे धीरे करके याद हो जाएगा, ट्राई करोगे ना आराम से 50 तक तो सब लगभग अच्छे स्टूडेंट को सबको याद होता है। स्क्वायर क्यूब 20 तक लगभग याद कर लेते हैं, 15 तक सबको याद होता है, 15 के बाद सत-, 16 17 18 19 में थोड़ा कन्फ्यूजन होता है, लेकिन वो भी याद कर सकते हो। तो ये सब जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना उसको याद करना पड़ेगा। और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला शायद बहुत लोग को नहीं पता होगा कि try to recall all the question of a chapter. क्या करना है ना कि मान लो तुमने परसेंटेज पढ़ा, परसेंटेज मान लो तुमने रिवीजन किया, परसेंटेज एक दिन पढ़ा, एक दिन में तुमने एक दो घंटे में रिवीजन कर लिया। अब अपना आईज क्लोज करो या फिर सोचो कि परसेंटेज में मैंने किस किस टाइप के क्वेश्चंस को पढ़ा है। पहला इलेक्शन वाला क्वेश्चंस आते हैं, अच्छा एक होता है कि कमीशन वाला क्वेश्चंस होता है, और क्या होता है एक ऐसा वाला क्वेश्चन होता है। तो तुम ट्राई करना कि मेरे नोट्स कॉपी में किस किस टाइप के क्वेश्चंस हैं, ट्राई करना कि किस कितने टाइप के क्वेश्चन, एक नंबर से मान लो 80 क्वेश्चन है तुम्हारे परसेंटेज में, तो सबको स्टार्टिंग से याद करने की कोशिश करो बिना कॉपी देखे कि हाँ ये एक टाइप का क्वेश्चन होता है, फिर दूसरा टाइप का ये क्वेश्चन होता है, इसमें इस ऐसे सॉल्यूशन ऐसे बनता है, तीसरा वाला टाइप ये होता है, इसमें सॉल्यूशन ऐसे। जब एक बार रिकॉल करने की कोशिश करोगे, जब भूल जाओ तो फिर से अपना देख लो, अच्छा तीसरा टाइप में ऐसा होता है, ओके। उसके बाद और इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन, एक बार ओवरऑल मन में याद करने की कोशिश करो और उसका सॉल्यूशन के साथ कि सॉल्यू इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो सॉल्यूशन कैसे स्टार्ट करते हैं। तो ये जब याद करोगे ना तो बहुत अच्छा तुम्हारा एक रिवीजन होगा और तुम्हारे माइंड में जैसे ही क्वेश्चन उस टाइप का आएगा एग्जाम में तुम्हारा तुरंत स्ट्राइक करेगा, अच्छा इस टाइप का क्वेश्चन था, इसको ऐसे सॉल्यूशन स्टार्ट करना। और ये बहुत अच्छा तरीका है अपने स्पीड को बढ़ाने का। Try to recall all question of a chapter. फिर तुमने मान लो अलजेब्रा में पढ़े, अलजेब्रा या फिर अलजेब्रा में गए या फिर ज्योमेट्री में गए, तो ज्योमेट्री में किस किस टाइप के क्वेश्चन थे, अच्छा ट्रायंगल था, फिर ट्रायंगल का आइसोसेलेस ट्रायंगल था, फिर ये था, फिर इक्विलेटरल ट्रायंगल था, फिर इन सेंटर था, ऑर्थो सेंटर था, एक सेंटर था, एक सेंटर के बाद ये था, उसके बाद कौन सा फॉर्मूला, प्रोपोर्शन थ्योरम था, ये था वो था, मतलब सब चीज़ याद करने की कोशिश करो जितना तुम याद कर सकते हो। फिर अपना कॉपी पलटना, अच्छा मैं ये मिस कर गया था, ये तो सही बोला, ये भी सही बोला, ये सब भी बोला, तुमको याद रहेगा चीज़ें कि हम ये चीज़ें बोले थे, ये मिस कर गए थे, तो फिर उसको फिर से इंक्लूड करो। ऐसे याद करने की कोशिश करोगे ना, देखना एकदम कितना इम्प्रूव करेगा तुम्हारा अब लास्ट एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कितना भी मेहनत कर लो, कितना भी कुछ कर लो, कितना भी मॉक टेस्ट लगा लो, लेकिन अगर एग्जाम में ही तुम्हारा परफॉर्मेंस अच्छा नहीं हुआ, तुम डर गए, फ्रस्ट्रेट हो गए, तो कोई फ़ायदा है? तुम्हारा मेहनत का कोई फ़ायदा नहीं। तो उसी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि विजुअलाइज विजुअलाइज योर सक्सेस और थोड़ा मेडिटेशन करना इंपॉर्टेंट है। अपने आप को काम रिलैक्स रखना जरूरी है ज़रूरी है। अपने सक्सेस को विजुअलाइज करोगे ना तो तुम्हें सक्सेस मिलेगा। अब कैसे क्या करना है उसके लिए, जब भी मॉक लगाने जाते हो ना तो विजुलाइज करो कि एकदम काम एंड रिलैक्स होकर के अपना हम एग्जाम दे रहे हैं। और ये विजुलाइज करो साथ में कि आ, मैं एग्ज़ाम हॉल में बैठा हूँ, सब लोग बैठे हैं और मैं अपना आराम से काम एंड रिलैक्स होकर के एग्ज़ाम दे रहा हूँ, कोई टेंशन नहीं, मुझे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आ रहा है लेकिन उसको स्किप करके जो क्वेश्चन आ रहा है उसको कर रहा हूँ और मैं हड़बड़ा नहीं रहा हूँ। अगर डिफ़िकल्ट आ रहा है तो मैं ये सोच रहा हूँ कि सबके लिए डिफ़िकल्ट है, सिर्फ मेरे लिए नहीं। और जो क्वेश्चन बन रहा है वो मैं बना रहा हूँ, नहीं बन रहा है अपना आराम से स्किप करके आगे फिर लास्ट में उसको अटेम्प्ट कर रहा हूँ। और फाइनली मैं एकदम अच्छे से एग्जाम दे करके हैप्पी एंड रिलैक्स होकर के एग्जाम से निकल रहा हूँ। ये थोड़ा विजुलाइज करोगे ना कि एग्जाम हॉल में बैठा हूँ, रिलैक्स होकर के दे रहा हूँ, ये विजुलाइजेशन दो तीन मिनट का होगा तुम्हारा मॉक टेस्ट से पहले, लेकिन ये काफ़ी हेल्प करेगा तुमको। तुम्हारे माइंड को पहले से पता होगा कि ये सिचुएशन हमको आने वाला है तो वो डरेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि माइंड में पहले से ही उस तरह के सिनेरियो हो चुके होंगे। जब एग्जाम हॉल में जाओगे तो तुम्हारे माइंड को पता होगा ये तो मैं बहुत बार कर चुका हूँ, तो मेरे लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और साथ में मेडिटेशन, मॉक टेस्ट से पहले दो मिनट या चार मिनट पाँच मिनट मेडिटेट कर लिया करो, आइज क्लोज करके ब्रीद इन ब्रीद आउट, और उसके बाद विजुअलाइजेशन कर लिया करो दो मिनट, उसके बाद मॉक टेस्ट स्टार्ट किया करो। ये नहीं कि खोलें लैपटॉप खोलें तुरंत बनाना स्टार्ट कर दिए, वो ऐसा नहीं। काम रिलैक्स कर लो अपने आप को, I am calm I am relax करके उसके बाद स्टार्ट करो। और उसके बाद विजुलाइज कब करना है, जब तुम जब सोने जाते हो, ये नेक्स्ट 25 डेज क्या करना है, जब सोने जाओ तो विजुलाइज करो कि मेरा मेरिट लिस्ट में नाम आ गया है, मुझे मेरा मनचाहा पोस्ट मिल गया, मैं अपने फैमिली मेम्बर से शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। ये तुमको विजुलाइज करना है, बस पाँच मिनट में विजुलाइज करना है कि मेरा सिलेक्शन हो गया, मुझे ये, उसके बाद मैं ऑफिस ज्वाइन कर रहा हूँ, जो भी मतलब सिलेक्शन वाला चीज़ है, मैं बहुत खुश हूँ, फैमिली मेम्बर सब लोग मुझे कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं, दोस्त कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं ये। और हो सके तो सुबह में मेडिटेशन कर सकते हो अपने आप को काम रखने के लिए। और हमेशा जब भी तुमको नर्वसनेस आए, फियर आए, इस बीच में तुम्हें आएगा डर आएगा, फियर आएगा, बहुत सारी चीज़ें आएगा, तो अपने आप को बोलो I am calm, I am relax and God is with me and I am income tax inspector, I am excise inspector, जो भी तुम्हारा गोल है, I can do it, I will work hard for it. ये बोलोगे तुम्हारा अपने आप जो नेगेटिव एनर्जीज है वो अपने आप डाउन होकर के पॉजिटिव में बदलेगा, ठीक है।
तो ये हैं पांच चीज़ें जो कि अभी 25 दिन तुमको करना है और तुमको काफ़ी हेल्प होगा। कुछ कुछ चीज़ें छूट गई होगी जो कि तुमको खुद से भी करना होगा। 100% चीज़ें मैं नहीं बता सकता, खुद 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 सॉरी कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो खुद से भी देखा जाता है कि मैं क्या कर सकता हूँ जो मेरे को इम्प्रूव करे, लेकिन मैंने एक रास्ता बता दिया कि ये सब चीज़ें करोगे तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो thank you for watching this video, और मुझे भी थोड़ा सपोर्ट करो, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करो अगर तुम्हारा तुम्हें मेरा ये एफर्ट अच्छा लग रहा है। मैं अभी 2 बजे रात को वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो अगर ये तुम्हें एफर्ट अच्छा लग रहा है, तुम्हें लग रहा है कि नहीं काफ़ी हेल्पफुल है, तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें और साथ में टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, 1000 Achiever जिसका नाम है, 100 Achiever सर्च करोगे टेलीग्राम पे तो मिल जाएगा, ठीक है। और 100 के सब्सक्राइबर करने में मेरी हेल्प करो। चलो, thank you so much for watching this video, bye bye.